हेलो बच्चों, आज की क्लास में मैं आपको rational number से रिलेटेड एक क्वेश्चन कराने वाली हूँ। क्वेश्चन हमारे पास है write one rational number that lies between minus one and two. आपसे कह रहा है एक rational number लिखो जो माइनस वन और टू के बीच में लाई करता है। देखो, ये आपको पता है कि दो rational numbers के बीच में बहुत सारे rational numbers होते हैं, है ना। और माइनस वन और टू भी आपके पास एक rational number ही है। अब उनके बीच का आपको एक rational number निकालना है। वैसे तो आप कितने भी निकाल सकते हो, बट क्वेश्चन में आपसे सिर्फ एक पूछा है। कैसे निकालेंगे? करने के बहुत सारे तरीके हैं, बट सबसे आसान तरीका है आप क्या करो, जो ये माइनस वन है और जो ये टू है, इनके बेस को सेम कर लो। बात आती है यहाँ बेस है कहाँ, तो बेस खुद बना सकते हैं हम वन। rational number तो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में ही तो होते हैं, तो वही तो लिखा है मैंने पी अपॉन क्यू। ठीक है, मैंने यहाँ पर बेस को सेम कर लिया। मान लो मैंने यहाँ टेन से मल्टीप्लाई कर लिया दोनों में ही, ज़रूरी नहीं है आप टेन से ही करो, आप किसी भी नंबर से कर सकते हो। ठीक है, अब आप देखो इनके बीच में कितने सारे rational number है। माइनस नाइन अपॉन टेन है, माइनस एट अपॉन टेन है, माइनस सेवन अपॉन टेन है, चलते चलते नाइनटीन अपॉन टेन तक के बीच के नंबर्स हैं इनके। पर आपको एक rational number लिखना है, तो यहाँ लिख दो आप रिक्वायर्ड rational number, कोई सा भी एक लिख सकते हो। तो वो मैंने यहाँ पर लिख दिया माइनस का नाइन अपॉन में टेन। ठीक है, इसी के साथ साथ आप एक और तरीके से कर सकते हो, इनका अपना एक फॉर्मूला भी होता है, आप उससे भी कर सकते हो, लेकिन आपको वो फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। अब आपकी मर्जी है आप उस फॉर्मूले को अप्लाई करके करते हो या फिर कैसे करते हो। उसके साथ साथ आप एक और तरीका देख सकते हो। देखो माइनस वन और टू है, तो इसके बीच में आप देखो जीरो आ रहा है और वन आ रहा है। वन भी मेरा rational number है, वन बाय टू भी आ रहा है, वो भी मेरा rational number है, है ना। तो वो भी आप लिख सकते हो डायरेक्ट इनके बीच के नंबर वन लिख सकते हो, वन बाय टू लिख सकते हो आप, क्योंकि वो टू से छोटा है और माइनस वन से बड़ा है तो उनके बीच में ही आएगा। तो आप किसी भी तरीके से कर सकते हो, rational number किसी भी तरीके से निकाल सकते हो। पर ये अगर आपको एक से ज़्यादा rational number निकालना हो तो यही तरीका बेस्ट रहता है। ठीक है, फिर भी आपको कहीं पर भी दिक्कत लगती है कि समझ में नहीं आया तो आप comment करके पूछ सकते हैं। Thank you.